नमस्कार दोस्तों, सूर्य ग्रहण के बाद अब लगने जा रहा है साल का पहला चंद्र ग्रहण। सूतक काल का समय कब है और क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। बुद्ध पूर्णिमा 5 मई इस साल का पहला चंद्र ग्रहण लगेगा। इस साल कुल 4 ग्रहण लगने हैं, जिनमें से यह दूसरा होगा। इस ग्रहण का कई राशियों के जीवन पर भी बड़ा असर पड़ेगा। आइए इस चंद्र ग्रहण के बारे में विस्तार से जान लें। खगोलविदों के मुताबिक साल का यह पहला चंद्र ग्रहण 5 मई को रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होगा और देर रात 1 बजे तक चलेगा। इस चंद्र ग्रहण को यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक, हिंद महासागर, अंटार्कटिका में देखा जा सकेगा। चूँकि ये उपछाया चंद्र ग्रहण होगा, इसलिए यह ग्रहण हर जगह नहीं देखा जा सकेगा। उपछाया चंद्र ग्रहण होने की वजह से इसमें सूतक भी मान्य नहीं होंगे। खगोल शास्त्रियों के अनुसार इस साल कुल 4 ग्रहण लगने हैं। इनमें से 2 सूर्य ग्रहण और 2 चंद्र ग्रहण होंगे। 5 मई के बाद अगला चंद्र ग्रहण 29 अक्टूबर को लगेगा। यह पूर्ण ग्रहण होगा और इसे भारत समेत दुनिया के बड़े हिस्से में देखा जा सकेगा। इसमें सूतक काल मान्य होगा। वहीं दूसरा सूर्य ग्रहण 14 अक्टूबर को लगेगा। यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, लिहाजा इस ग्रहण के दौरान सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। तो अब साथियों, आप सभी को पता लग ही गया है कि सूर्य ग्रहण के बाद जो दूसरा ग्रहण लगने जा रहा है वो चंद्र ग्रहण है, जो कि 5 मई 2023 के दिन लग रहा है। और 5 मई को रात्रि आठ बजकर पैंतालीस मिनट से ग्रहण शुरू होगा और रात्रि 1 बजे तक चलेगा। अगर आप आसमान और आकाशीय चीज़ों से प्यार करते हैं तो अभी ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि हर अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेगी, चाहे वो सूर्य ग्रहण हो, चाहे वो चंद्र ग्रहण हो, चाहे वो अन्य रहस्यमयी चीज़ हो, हर अपडेट सबसे पहले हमारे चैनल पर मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद।